नेम को राज योग कैसे बनाया जाए आज हम उसी के बारे में बात करें कि दिखिए आज कल क्या होता है कि नॉम में कोई आदमी वाई लगा दिया या सपोज कि यहां पर डबल ओ लगा देगा और जोर कर जो है उसको पॉंच यह पे या छे पे लेकर जाता है इस प्रकार से अगर आप norm corrections करते हैं क्योंकि कुछ vibrations होता है जैसे कि AR का vibrations हुआ जो कि बहुत अच्छा करता है नाम फिर्म देता है डबल L का वाइब्रेशन जो होता है वो नाम फिर्म करता है लेकिन वो थोड़ा सी health issues भी देता है आज हम अच्छे तरह से इस चीज को आप समझने का कर वह हैं देखिए हमारा जो नाम है कि मैंने किसी लरकी का नाम लिया है डॉली कुमारी उसका नाम है अब यह डॉली कुमारी जो है न इसका सबसे पहले यहाँ पर चार्ट बना हुआ है एक से आश तक यहां पर हमने बनाया है जैसे कि A से जो है एक का A IJ Q Y लिखा हुआ ह तीन का जो है C, G, L, S लिखा हुआ है, 4, D, M, T लिखा हुआ है, उसके बाद यहां पर आता है हमारा 5, 5 का E, H, N, X है, 6 का यहां पर U, V, W, 7 का O, Z, और 8 का जो है F और P, यह हमने यह चीज़ लिखा है, यह आप एक पेपर और पेन में अराम से इसको लिख लीजिए, या अग काम कर रहा है, अपने नाम को लिख लीजिए, जैसे के हमारा नाम जो है, हमने किसी दर्सक का नाम लिए है, Dolly Kumari, अब देखे, Dolly Kumari जो नाम है ना, यहां से सब कुछ यहां पर लिखने का क्वशिच जैसे कि यहाँ पर D, D है, तो इसके ऊपर में देखे कि इसका वेल्ल कि दोनी ये थिर्फ लते हैं पर यहां पर यह दिया यह तो यहां पर हम यहां पर Tim डॉली ठाकूर कुछ भी डाल सकता है तो उसके कोई दिख करते हैं अदमी टाइटल लगाते हैं लेकिन आप सर्टिफिकेट नेम ही लीजिए अपना टाइटल मतली लेने लगे जाईए जो सर्टिफिकेट में नेम है अभी आपको वही लेना है उसके बार के का यहां पर देखेंगे तो के का भेल्व देखेंगे यहां पर दो आ जाता है ठीक है यू अगर देखेंगे तो यू यहां पर देखेंगे यू कहां पर है तो यू यहां पर देखेंगे यू यहां पर यू अगर देखेंगे यहां पर यू आ गया सिक्स उसके यहाँ पर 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 यहाँ यहां पे जॉड Enjoy यहां को जोड़ने का धरला projeto बताया हूए हुआ है उसको जोड के अलग करेंगे तो अराम से निकल तका नाम है तो दुर डीजिट में निकालेगे पीरह आज़ाए करलेcken अब और यह सब को जोडते हैं तो यह मारा आजाय का ऐगा शोला थीक है यह यह हमारा पर दोनों को जोरना है यहाँ पर यह दोनों बाइब तो हम जोरेंगे क्या ची चौटीस सुरी हां 18 पलस 16 जो है यह हमारा चौटीस हो जाएगा चौटीस को 3 पलस 4 यानि की 7 हो गया यानि की यह spiritual हो जातक होगा जो भी होगा वो spiritual सेव केतू के हर गुल इसमें मिलेंगे अगर यह पूरा नाम अगर देखते हैं तो क्या है केतू के पास नहीं है उसका पास क्या है दिमाग क्योंकि आपको पता है जो गर्दन से उपर के भाग गवाग को हम राहू बोलते हैं अब यह क्या है लिडर्शिव क्वालिटी आपको हमने यह पूर्टल वीडियो की क्वालिटी जैसे एक से नौ तक के बारे में हमने आपको बता चुके हैं और के तु क्या है एक्सप्रिच्विटी का गरा है यह डिरेक्शन पर बहुत अच्छे तरह से चलेगा यह अपना दिमाग ने लगा अच्छा गाम करें यह अपना दिमाग ने लगा सकता है अब तक के साथ में थोरा सा आपको साफधोनी से रहना पड़ेगा से विडियोस अगर समझाने लगेंगे दिक्कत हो जाएगा अब देखिए यह हमारा से वन हुआ अब सपोज कि जीए कि इसका आगर छे निकल गया है सपोज कि यह चैए यह सपोज कि दिद्धर नमर निकल गया तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताते हैं जो आपको पूरा बर्थ होता है उसको उसका आगे का भाग थोरा साम इसको explain कर लेते हैं जैसे कि इस जाता का नाम बारह लिख देते हैं बारह पॉंच उन्हाइस सो पचासी में इसका जनम हुआ ठीक है सपोज कीजिए कि पचासी में इसका जनम हुआ अभी सब को यह होता ही हमार ड्रैवर नमर होता है और यह टोटल को जोड़ते हैं तो कंड़क्टर नमर निकलता है तो ड्रैवर नमर जो है यहां पर तीन होगा लेकर हम यहां पर ड्रैवर कंड़क्टर दोनों की बात कर रहे हैं यहां पर ड्रैवर कंड़क्टर नमर ड्रैवर यह होता है तो टोटल जोड़ने के बाद जो कंड़क्टर नमर होता है कंड़क्टर नमर यहा साथ निकला अरह साथ तो हमको कोई कामका नहीं है और शे भी हमारा कोई कामका है यहाँ पे चोगी साथ और जी applies निकल चुका है अब इसका गृरीड में देखेंगे कि इसको साथ है की नहीं है तो यह गृरीड का फ़र्मुलास फिर अलग होता है इसमें देखिए जैसे कि यह राजयोग की बात करते हैं तो जैसे हम जो राजयोग फॉलो दोस्तों अगर आप नमलो जी सीखना चाहते हैं अगर आप पामेश्ट्री सीखना चाहते हैं यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं यदि आप बास्तू सीखना चाहते हैं